हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होपफुली फाइन होंगे। तो एक और वीडियो लेकर हम आपके सामने प्रेजेंट है। इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे? इस वीडियो में हम रोजाना की तरह nifty banknifty के लेवल्स डिस्कस करेंगे कि कहाँ पे हमें एंट्री करनी चाहिए, क्या लेवल्स होंगे, क्या support, क्या resistance और कैसे हम उसमें कल प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग कर पाए। तो आइए इस वीडियो को हम डिस्कस स्टार्ट करते हैं और सिंप्लीफाइड वे में जानने का ट्राई करते हैं कि कल nifty banknifty के क्या लेवल्स हो सकते हैं। ठीक है, तो रोज़ाना की तरह हमारी प्रोसेस दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहले पार्ट में हम देखेंगे कि ग्लोबल मार्केट का मूड क्या है, क्योंकि ग्लोबल मार्केट का जो मूड है या जो सेंटीमेंट है वो ये डिसाइड करने में हेल्प करते हैं कि हमारी मार्केट गैप अप खुलने वाली है, गैप डाउन खुलने वाली है। उसके बाद अल्टीमेटली बाकी की चीज़ें डिसाइड करता है वो हमारा टेक्निकल है। तो उसके बाद सेकेंड हाफ में जाएंगे और nifty banknifty के टेक्निकल्स रीड करेंगे और ये जानने का ट्राई करेंगे कि क्या लेवल्स हो सकते हैं eighth of sorry ninth of November को, वेडनेसडे को, जिसके थ्रू हम ट्रेड कर पाए। ठीक है, तो ये सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ग्लोबल मार्केट के मूड से कि क्या ग्लोबल मार्केट के सेंटीमेंट हमें बता रहे हैं और कल क्या पॉसिबिलिटी है गैप अप या गैप डाउन की। ठीक है, तो हमारी मार्केट आज बंद थी गुरु नानक जयंती के कारण, आ, तो हम लोग ओपन थे मंडे को। आ, सबसे पहले बात करते हैं कि मंडे इवनिंग को क्या हुआ यूएस मार्केट में। तो मंडे इवनिंग को भी यूएस की जो दो मेन इंडेक्स है, डाउ जोन्स और नैस्डैक, पॉजिटिव बंद हुई थी। एक परसेंट के आसपास दोनों पॉजिटिव बंद हुई थी, यानी एक पुल बैक आया था, एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग आई थी मंडे को। आज भी वो जो क्लोजिंग है या जो वो राइज है वो कंटिन्यू है। आज भी आप देख सकते हो अभी मार्केट बंद तो नहीं हुई है यूएस की, लेकिन हम देखें तो जो डाउ है वो अराउंड डेढ़ परसेंट पॉजिटिव है, लगभग साढ़े चार सौ पॉइंट पॉजिटिव है। नैस्डैक भी वन परसेंट के अराउंड पॉजिटिव है, एक सौ बीस पॉइंट। तो हम ये कह सकते हैं कि मंडे को भी यूएस की मार्केट पॉजिटिव थी, स्ट्रॉन्ग थी, ट्यूसडे को भी स्ट्रॉन्ग है। तो ग्लोबल मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो तो काफ़ी अच्छा है। ठीक है, अब देखते हैं हमारी मार्केट ने मंडे को क्या किया। तो हमारी मार्केट गैप अप ओपन हुई थी, फिर सस्टेन नहीं कर पाई, बट एट the end काफ़ी अच्छी रिकवरी आई लास्ट हाफ एन आवर में, एक घंटे में, और nifty आधा परसेंट के आसपास पॉजिटिव बंद हुई है एटीन टू ज़ीरो टू। जो मंडे की वीडियो में मैंने कहा था कि मंडे का सस्पेंस लेवल सिंपल सा था, अट्ठारह ढाई सौ बचेगा या नहीं, वहाँ खुल तो जाएगी बट वो सस्टेन होगा या नहीं। हुआ वही, खुल गई वो अट्ठारह ढाई सौ के आसपास, पर सस्टेन नहीं करी और नीचे गिर के बंद हुई है, जो एक हल्की सी नेगेटिव थिंग है। banknifty के साथ क्या हुआ, वन परसेंट के आसपास चार सौ अट्ठाईस पॉइंट पॉजिटिव बंद हुई। एस बी आई के बहुत अच्छे रिजल्ट थे, बैंक बड़ौदा के बहुत अच्छे रिजल्ट थे, उसने ये रैली लाने में हेल्प की nifty बैंक में। अब nifty बैंक में एक बहुत अच्छी चीज़ हुई मंडे को, क्या हुई वो मैं दिखाता हूँ आपको। जो banknifty है, जब इसने सितंबर में रैली ली थी all time high जरूर टच करके आई थी, लेकिन कोई भी सिंगल दिन ऐसा नहीं गया था जिसने 41,500 के ऊपर क्लोजिंग दी हो। पिछले 9-10 दिन से भी वहीं पे घूम रही थी, इकतालीस पाँच सौ के ऊपर जा रही थी बट क्लोजिंग नीचे दे रही थी। कल पहला ऐसा दिन है मंडे को जब ये इकतालीस पाँच सौ के ऊपर क्लोज देके गई है, जो बहुत एक अच्छी चीज़ है कि banknifty आखिरकार इतने बड़े टाइम के बाद इकतालीस पाँच सौ के ऊपर पॉजिटिव क्लोज देके गई है। पॉजिटिव सेंटिमेंट है ग्लोबल, हमारी मार्केट भी पॉजिटिव ट्रेल के साथ बंद हुई है, यानी बहुत अच्छी हम कल का दिन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, एक गैप अप ओपनिंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देखते हैं एग्जिस nifty कहाँ पे ट्रेड हो रही है। एग्जिस nifty क्या है, nifty के फ्यूचर्स हैं जो सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होते हैं, वो अराउंड 18,400 के आसपास ट्रेड हो रहे हैं। हम बंद हुए हैं 18,200 के आसपास, तो वो सौ डेढ़ सौ एक पॉइंट की गैप अप ओपनिंग की तरफ इंडिकेशन कर रहे हैं। अब गैप अप तो हो जाएगी, अगेन प्रॉब्लम है अट्ठारह ढाई सौ के ऊपर सस्टेन करेगी या नहीं करेगी, कर गई तो क्या अट्ठारह पाँच सौ सस्टेन करेगी या नहीं करेगी। तो जितना गैप अप दिख रहा है अट्ठारह ढाई सौ के ऊपर तो गैप अप होनी है कल। अब द रियल क्वेश्चन इज कि क्या उसके ऊपर सस्टेन करेगी? यस, अच्छी बात है, अपनी अगली हर्डल अट्ठारह पाँच सौ की तरफ nifty मूव कर सकती है, या आप कह सकते हो ऑल टाइम हिट करने की तरफ भी मूव कर सकती है। banknifty बहुत, जैसे कि मैंने अभी आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताई कि काफ़ी टाइम बाद आप ये कह सकते हो लास्ट बार इकतालीस पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग आई थी यहाँ पे जब इसने ऑल टाइम हाई हिट किया था, तब भी, भी अगर आप देखोगे तो इकतालीस पाँच सौ के ऊपर तो I think कभी क्लोज नहीं आई है। तो इकतालीस पाँच सौ के ऊपर क्लोज आना is a very very good thing, जो एक बड़ा पॉजिटिव साइन है और पॉजिटिव सेंटीमेंट, यानी आ, मुझे उम्मीद है कल banknifty नया ऑल टाइम हाई लगा सकती है, जो बहुत प्रोबेबल है। ठीक है, तो ये थी मार्केट की मंडे की समरी या ग्लोबल मार्केट की अब तक की समरी। तो कंक्लूजन यही है, एक गैप अप ओपनिंग की तरफ हम बढ़ रहे हैं। सस्पेंस क्या अट्ठारह ढाई सौ के ऊपर सस्टेन करेगी या नहीं करेगी। Bank Nifty maximum probable chance है ऑल टाइम हाई हिट करने के लिए कल को रेडी है। ठीक है, तो अब देखते हैं nifty banknifty के support resistance क्या कह रहे हैं और कल हम इस गैप अप ओपनिंग को कैसे हैंडल करें, कैसे इसको ट्रेड करें। ठीक है, तो nifty से स्टार्ट करते हैं। nifty का जो support आ रहा है, banknifty से स्टार्ट कर लेते हैं। I don't know Nifty कहाँ गई, यहीं पे होगी शायद, रिफ्रेश करने की ज़रूरत है हमें एक, तो nifty आ जाएगी। तब तक हम क्या करते हैं, तो ये हमारी समरी है। अब हम तब आज एक काम करते हैं, banknifty से स्टार्ट कर लेते हैं। banknifty का जो support आ रहा है वो 41,461 से 41,500 का एक जोन आ रहा है, इकतालीस ढाई सौ का जोन आ रहा है, लेवल आ रहा है सॉरी, और 4978 से इकतालीस हज़ार का जोन आ रहा है। ये तीन लेवल हैं जो nifty के लिए आज support की तरह काम करने वाला है। resistance क्या होगा, 41,750 से 41,850 का एक जोन है, जो हमारे लिए एज ए support काम करेगा। I think हाँ forty one forty four one seven fifty से फोर्टी वन एट फिफ्टी का जोन है जो हमारे लिए एक resistance जोन की तरह काम करेगा। फिर फोर्टी टू थाउजेंड है और लास्ट में फोर्टी टू फाइव हंड्रेड है, जो मैं कई दिनों से कह रहा हूँ nifty का अल्टीमेट डेस्टिनेशन हो सकता है। आ, वो बड़ा क्रूशियल लेवल होगा। तो ये support एंड resistance के लेवल है। अब देखते हैं इन्हें ट्रेड कैसे करें। दो टाइप की एंटिटी होती है मार्केट में, एक ऑप्शन बायर एक ऑप्शन सेलर। अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तो तिरालीस हज़ार के ऊपर वाली कॉल सेल कर सकते हैं, पुट सेल कर सकते हैं उनतालीस पाँच सौ के नीचे वाली। थोड़ा रिस्क और लेना चाहें तो आप आगे भी जा सकते हैं, लाइक चालीस हज़ार को भी एक्सप्लोर कर सकते हैं और चालीस पाँच सौ को भी कर सकते हैं, ठीक है, अगर आप रिस्क टेकिंग इंडिविजुअल हैं तो। ऑप्शन बायर क्या करें, ऑप्शन बायर कॉल बाय करें, बिल्कुल कहाँ पर मगर वो देख लेते हैं। अगर इकतालीस साढ़े सात सौ से जो इकतालीस साढ़े आठ सौ का जोन आ रहा है, जो मैंने ऊपर बताया भी resistance है, इसके ऊपर ओपन हो एंड सस्टेन करें। यहाँ पे sustain is the most important word. Sustain मतलब एक पंद्रह मिनट की एक दो कैंडल ऊपर क्लोजिंग दे दे या एक एटलीस्ट तीस मिनट की कैंडल ऊपर क्लोजिंग दे दे, जो यकीन दिलाए कि जोन के ऊपर खुलने के बाद BankNifty सस्टेन कर रही है, रुक रही है, then वो आगे मूव ऑन करेगी, ऑब्वियस है। तो बयालीस हज़ार के टारगेट के साथ हम बाय करेंगे। अगला लेवल है बयालीस हज़ार के ऊपर ओपन हो, सस्टेन करे तो भी कॉल बाय बनती है। फोर्टी टू फोर फोर्टी हमारा टारगेट होगा। उसके बाद है फोर्टी वन फोर सिक्सटी वन से इकतालीस पाँच सौ का जोन आ रहा है, जिसके ऊपर BankNifty ने <clears throat> Monday को क्लोजिंग दी है, जो सबसे बड़ी पॉजिटिव थिंग थी। अगर उसके ऊपर ओपन होती है, सस्टेन करती है तो भी कॉल बाय है। इकतालीस साढ़े सात सौ से इकतालीस साढ़े आठ सौ का जोन हमारा पहला टारगेट होगा, दूसरा बयालीस हज़ार होगा। जब दो टारगेट है तो आप एक काम कर सकते हो, या तो पहला टारगेट आते ही प्रॉफिट बुक कर लो, या पहले टारगेट के ऊपर क्लोजिंग दे तो अगले टारगेट का वेट करो और पहले टारगेट को अपना स्टॉप लॉस बना लो, यानी ट्रेल करते हुए चलो। अगला इकतालीस ढाई सौ, इसके ऊपर ओपन हो, सस्टेन करे तो भी आप कॉल बाय कर सकते हो। फोर्टी वन फोर नाइन्टी और फोर्टी वन सेवन फिफ्टी से फोर्टी वन एट फिफ्टी का जोन हमारे टारगेट होंगे। इस सिनेरियो के आने के चांसेस कम है क्योंकि कल मार्केट गैप अप होनी चाहिए, मगर फिर भी मैंने ये एक और सिनेरियो रख लिया है कि अगर कोई सुबह न्यूज़ आती है, कुछ भी होता है, तो ये सिनेरियो अगर अपीयर हुआ तो हम इसे कैसे हैंडल कर पाए। कॉल बाय और कब बनती है, अगर nifty गिर के आती है, BankNifty सॉरी forty thousand nine seventy eight से फोर्टी वन थाउजेंड का एक support जोन आ रहा है, यहाँ पे आए, इंट्राडे चार्ट में कोई बुलिश सिग्नल बनाए, अगेन बुलिश सिग्नल कोई भी बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न हो सकता है, like hammer, bullish engulfing, bullish harami, morning star, जो बुल के आने का कमबैक दे। कॉल बाय बनती है इकतालीस दो सौ चालीस और इकतालीस चार सौ नब्बे हमारे टारगेट होंगे।
और कब बाय बनती है? अगर 41,250 आए इंट्राडे चार्ट में कोई बुलिश सिग्नल बनाए तो भी कॉल बाय है। 41,490 और 41,750 हमारे टारगेट होंगे। अगेन आप पहला टारगेट अचीव होने के बाद अगर उसके ऊपर क्लोजिंग आती है तो दूसरे टारगेट का वेट कर सकते हैं और पहले टारगेट को अपना स्टॉप लॉस बना सकते हैं, यानी आप ट्रेल करके चल सकते हैं। या सिंपल है, पहले टारगेट पर अपना प्रॉफिट बुक करें और मार्केट से आउट हो जाए। या 41,461 से 41,500 का जोन आ रहा है, इसके ऊपर आई से रिटेस्ट करने आ सकती है। आ, कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि इकतालीस पाँच सौ को इतने टाइम के बाद गेन करके गई है। अगर आती है इसके ऊपर कोई बुलिश रिवर्सल सिग्नल बनाती है तो भी आप कॉल बाय कर सकते हो। टारगेट होगा forty one thousand forty one two fifty. ये कॉल के थे। पुट कब बाय करें? अगर इकतालीस साढ़े सात सौ से इकतालीस आठ सौ का जोन आ रहा है, साढ़े आठ सौ का, इसके ऊपर ओपन होती है, सस्टेन करती है तो भी पुट बाय बनती है। इकतालीस पाँच सौ और इकतालीस हज़ार ढाई सौ हमारे टारगेट होंगे। बयालीस हज़ार के नीचे ओपन हो, सस्टेन करें। Again sustain is the most important word. एक पंद्रह मिनट की कैंडल या एक तीस मिनट की कैंडल नीचे क्लोजिंग दे, सस्टेन करना इंपॉर्टेंट है, तो भी पुट बाय है। इकतालीस एट फिफ्टी एंड forty one seven fifty का जोन है, हमारा पहला टारगेट होगा। फोर्टी वन फाइव हंड्रेड हमारा दूसरा टारगेट होगा। फोर्टी वन फाइव हंड्रेड के नीचे ओपन हो, सस्टेन करे तो भी पुट बाय। फोर्टी वन टू सिक्सटी से लेकर पहला टारगेट होगा और फोर्टी नाइन सेवेंटी एट से फोर्टी वन थाउजेंड का जोन आ रहा है, ये दूसरा टारगेट होगा। लास्ट है इकतालीस दो सौ अड़तीस से इकतालीस ढाई सौ का जोन आ रहा है, इसके नीचे ओपन हो, सस्टेन करे तो भी पुट बाय है। फोर्टी नाइन सेवेंटी एट से इकतालीस हज़ार का जोन आ रहा है, ये हमारा टारगेट होगा। ठीक है, लास्ट पुट कब बाय बनती है? अगर फोर्टी वन सेवन फिफ्टी से फोर्टी वन एट फिफ्टी का जोन आ रहा है, बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल है फोर्टी वन सेवन फिफ्टी और all time high का लेवल है, तो कॉम्बो है। यहाँ पे कोई बेरिश सिग्नल बनाए, बेरिश सिग्नल अगेन कोई बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न हो सकता है जो बियर के कमबैक का इंडिकेशन दे। पुट बाय है फोर्टी वन फाइव टेन और फोर्टी वन टू सिक्सटी हमारे टारगेट होंगे। लास्ट है बयालीस हज़ार आए, इंट्राडे चार्ट में कोई बेरिश सिग्नल बनाए, अगेन बेरिश सिग्नल कोई कैंडलस्टिक पैटर्न हो सकता है जो बियर के कमबैक को शो करे, तो भी पुट बाय है। Forty one seven sixty and forty one five ten हमारे टारगेट होंगे। तो ये BankNifty के लेवल्स थे, हमें बस इतना करना ही नहीं, लेवल्स के साथ स्टिक रहना है ताकि हमारी मैक्सिमम ट्रेड प्रॉफिटेबल हो, क्योंकि हम सही टाइम पे एंटर करेंगे मार्केट में तभी हम प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग कर पाएंगे। अब हम nifty के लेवल्स देखते हैं। ये nifty के लेवल्स हैं, वापस आ गई nifty. तो nifty का support आ रहा है सेवनटीन एट एट्टी वन से एटीन थाउजेंड का एक जोन है, सत्रह साढ़े सात सौ का जोन है और लास्ट है सत्रह पाँच सौ से सत्रह फाइव फोर्टी नाइन का जोन। resistance आ रहा है अट्ठारह ढाई सौ पे, अट्ठारह पाँच सौ से अट्ठारह छः सौ चार का और लास्ट है अट्ठारह साढ़े सात सौ का एक लेवल। अब इनको कैसे प्ले करें? दो टाइप की एंटिटी है, एक ऑप्शन बायर एक ऑप्शन सेलर।
अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तो अट्ठारह साढ़े सात सौ के ऊपर वाली कॉल सेल कर सकते हैं। रिस्क लेना चाहें तो अट्ठारह छः सौ पे भी आ सकते हैं। पुट सेल कर सकते हैं सत्रह साढ़े सात सौ के नीचे वाले, ठीक है। बायर क्या करे, कॉल बाय करे। कब करे, अगर अट्ठारह ढाई सौ के ऊपर ओपन होती है, सस्टेन करती है। Sustain is the most important word. Sustain का मतलब है कोई एक पंद्रह मिनट की या तीस मिनट की कैंडल ऊपर क्लोजिंग दे दे। अट्ठारह साढ़े तीन सौ पहला टारगेट, अट्ठारह पाँच सौ से अट्ठारह छः सौ चार का जोन दूसरा टारगेट होगा। अट्ठारह चार सौ के ऊपर ओपन हो, सस्टेन करे तो भी कॉल बाय है। अट्ठारह पाँच सौ पहला और अट्ठारह छः सौ चार दूसरा टारगेट होंगे। लास्ट है सत्रह आठ सौ इक्यासी से अट्ठारह हज़ार का जो जोन आ रहा है, इसके ऊपर ओपन हो तो भी बाय है, टारगेट होंगे अट्ठारह डेढ़ सौ और ढाई सौ। इस सिनेरियो के होने के चांसेस बहुत कम है, फिर भी मैंने हर सिनेरियो इंक्लूड कर लिया है। कॉल बाय और कब बनती है, अगर सेवनटीन एट एट्टी वन से एटीन थाउजेंड का जोन है, इस पे आए, इंट्राडे चार्ट में कोई बुलिश सिग्नल बनाए, बुलिश सिग्नल अगेन कोई बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न हो सकता है, like hammer, bullish engulfing, bullish harami, morning star, जो बुल के कमबैक का इंडिकेशन दे। कॉल बाय है अट्ठारह डेढ़ सौ और अट्ठारह ढाई सौ हमारे टारगेट होंगे। सत्रह नौ सौ आए, इंट्राडे चार्ट में कोई बुलिश सिग्नल बनाए तो भी कॉल बाय है, अट्ठारह हज़ार और अट्ठारह डेढ़ सौ हमारे टारगेट होंगे। लास्ट है सत्रह साढ़े सात सौ का लेवल, यहाँ पर आए, इंट्राडे चार्ट में कोई बेरिश सिग्नल बनाए, सत्रह नौ सौ और अट्ठारह हज़ार हमारे टारगेट होंगे। पुट कब बाय करें, अगर सेवनटीन एट एट्टी वन से एटीन थाउजेंड का जोन आ रहा है, इसके नीचे ओपन हो, सस्टेन करे, पुट बाय। टारगेट यहाँ पे गलत लिख दिए गए, सॉरी फॉर that. अगर आप पुट बाय करते हो सस्टेन करने पे तो आपके टारगेट क्या होने चाहिए, ऑब्वियस है सेल की ट्रेड है तो नीचे होने चाहिए, तो आपके टारगेट होंगे बड़े सिंपल से सत्रह साढ़े सात सौ का एक टारगेट है, क्योंकि इसको आप इसको कर सकते हैं क्योंकि मार्केट बहुत स्ट्रांग लग रही है तो उसके आने के चांसेस बहुत कम है। अगर आती भी है कोई सेलिंग जैसे मंडे को आई थी तो जल्दी वो एग्जॉस्ट हो जाएगी, ठीक है। सत्रह नौ सौ के नीचे ओपन हो तो भी सेम टारगेट है, और सत्रह साढ़े सात सौ के नीचे ओपन हो तो सत्रह छः सौ, साढ़े छः सौ और सत्रह पाँच सौ हमारे टारगेट हो। लास्ट है nifty राइज होके आए जैसा कि मंडे को हुआ, अठारह ढाई सौ पे आए, इंपॉर्टेंट लेवल है। कोई बेरिश सिग्नल बनाए, अगेन बेरिश सिग्नल कोई शूटिंग स्टार जैसा कोई कैंडलस्टिक पैटर्न हो सकता है जो बियर के कमबैक को शो करे। पुट बाय करेंगे अट्ठारह डेढ़ सौ और अट्ठारह हज़ार हमारे टारगेट होंगे। अट्ठारह पाँच सौ आए, इंट्राडे चार्ट में कोई बेरिश सिग्नल बनाए, अगेन पुट बाय अठारह साढ़े तीन सौ, अट्ठारह ढाई सौ हमारे टारगेट होंगे। लास्ट अट्ठारह चार सौ का लेवल, इंट्राडे चार्ट में यहाँ पर आए, कोई बेरिश सिग्नल बनाए, अगेन पुट बाय बनती है, टारगेट होगा अट्ठारह ढाई सौ। तो nifty BANKNIFTY के लेवल्स थे, आपको बस इतना करना है, इन लेवल्स के साथ स्टिक रहना है, क्योंकि जब हम लेवल्स के साथ स्टिक रहते हैं, राइट टाइप पे एंट्री एग्जिट करते हैं, तो हमारे सही होने के चांसेस मैक्सिमम हो जाते हैं, एनहांस हो जाते हैं। तो इसी विश के साथ कि कल का दिन आपके लिए प्रॉफिटेबल हो, इस वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम और ऐसी वीडियो लेकर आएँ तो आपको पता चलता रहे, आप उससे अपनी नॉलेज एनहांस कर सको, प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग कर सको। कोई सेशन हो आप कमेंट सेक्शन में हमें वो भी बता सकते हैं, हर सेशन का welcome है।
तो इस विश के साथ कि कल का दिन आपके लिए प्रॉफिटेबल हो, इस वीडियो को एंड करते हैं। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। Happy trading.